आप दुबई से पोलेंड जाने की योजना बना रहे हैं, तो बड़ा कदम उठाने से पहले आपको कुछ बाते पता हुनी चाहिए। शुरुआत के लिए, पोलेंड मध्य यूरोप में स्थित एक लेंडलोक देश है, जिसकी सीमा पश्चम में जर्मनी, डक्षन में चेक गनराजिय और स्लोवाकिया। पूर्व में यूक्रेन और बेलारूस और उत्तर में लिथुएनिया और कलीनी नग्राद ओबलास्ट से लगती है। पोलेंड की आधिकारिक भाशा पोलिश है, लेकिन बहुत से लोग अंग्रेजी, जर्मन या यूक्रेनी भी बोलते हैं। जब रहने की लागत की बात आती है, तो पोलेंड अन्य पश्चमी यूरोपिय देशों की तुलना में अपेक शाकृत सस्ती है। हालां की, आप जिस शहर में रहना चाहते हैं, उसके आधार पर कीमतें बहुत भीन हो सकती है। उदाहरन के लिए, वार्सौ पोलेंड के सबसे महेंगे शहरों में से एक है, जबकी व्रोकला या पॉजनान जैसे छोटे शहर अधिक किफायती हैं। यदि आप बच्चों के साथ जा रहे हैं, तो उन्हें छह वर्ष की आयू तक पहुचने के बाद स्कूल जाना होगा। पोलेंड में, अठारह वर्ष की आयू तक शिक्षा मुफ्प और अनिवार्य है। सार्वजनिक और निजी दोनों स्कूल उपलब्ध हैं। हाला की अधिकांच स्कूल शिक्षा मंत्राले द्वारा निर्धारित राष्ट्रिय पाठ्यक्रम का पालन करते हैं। ट्रांजिशन को आसान बनाने के टिप्स एक। अपना शोध करके शुरू करें, सुनिश्चित करें कि आप दुबई से पोलन जाने के बारे में सब कुछ जानते हैं। इसमें रहने की लागत, मौसम कैसा है, स्वास्थ्य सेवा प्रनाली कैसी है और नौकरी बजार कैसा दिखता है। जैसी चीजे शामिल हैं, दो, एक बजट बनाएं, एक बार जब आप जान जाते हैं कि आपकी सभी लागते क्या होने वाली हैं, तो बचट शुरू करने का समय आ गया है, सुनिश्चित करें कि आपके पास पोलन में कम से कम पहले कुछ महीनों के लिए अपने सभी खर्चो को कवर करने के लिए परियाप्त पैसा बचा हुआ है, तीन, कुछ पोलिश सीखें, जब आप पहली बार पोलेंट पहुचेंगे और अपना रास्ता खोजने की कोशिश कर रहे होंगे, तो इससे आपको बहुत मदद मिलेगी, यहां तक कि केवल कुछ प्रमुख वाक्यान को जानने से भी काफी मदद मिलेगी, चार, स्मार्ट पैक करें, अपने कदम के लिए पैकिंग करते समय, इस बारे में रणनीतिक रहें कि आप अपने साथ क्या लाते हैं, केवल आवश्यक सामान पैक करें और सुनिश्चित करें कि सब कुछ एक सूटकेस या बॉक्स में फिट हो जाए ताकि परिवहन करना आसान हो, पांच, सकारात्मक रहें, किसी नए देश में जाना कठिन हो सकता है, लेकिन पूरी प्रक्रिया के दोरान सकारात्मक रहने का प्रयास करें, याद रखें कि हर कोई समायोजन की अवधी से गुजरता है जब वे कहीं नए स्था पर जाते हैं और अंततह चीजें अधिक परिचित महसूस करने लगेंगी, पोलेंड में, अपने नए जीवन का अधिक तमलाब कैसे उठाएं यदि आपने दुबई से पोलेंड जाने का निर्नय लिया है, बधाई हो, आप अपने जीवन में एक रोमान्चक नए दी गई है, एक भाशा सीखें, जबकि पोलेंड में अंग्रेजी व्यापक रूप से बोली जाती है, कुछ पोलिश सीखने से आपको समुदाय के एक हिस्से की तरह महसूस करने में मदद मिलेगी, ये दिन प्रते दिन के जीवन को नेविगेट करना और पोलेंड द्वारा प्रदान की जाने वाली सभी सुविधाओं का लाब उठाना भी आसान बना देगा, दो, संस्कृती को अपनाएं, भोजन और संगीत से लेकर कला और इतिहास तक, पोलिश संस्कृती के बारे में प्यार करने के लिए बहुत कुछ है, पोलेंड की पेशकश के बारे में जा प्यल टीम में शामिल होना हो या किसी स्थानिय संगठन के लिए स्वेचह से काम करना हो, अपने समुदाएं में शामिल होना नए लोगों से मिलने और ऐसा महसूस करने का एक शांदार तरीका है कि आप पोलेंड में हैं, चार, देश भर में यात्रा करें, देखने और करने के लिए बहुत कुछ होने के कारण आप पोलेंड में रहते हुए कभी भी बोर नहीं होंगे वार्सोव और क्राको जैसे बड़े शहरों से लेकर छोटे कस्बों और गावों तक हर किसी के आनंद लेने के लिए कुछ न कुछ है तो वहां से बाहर निकलें और एक्सप्लो करे दुबई से पोलेंड जाना एक जटिल और भारी प्रक्रिया हो सकती है एक सफल कदम सुनिश्चित करने के लिए दोनों देशों के कानूनों विनियमों और प्रक्रियाओं से खुद को परिचित करना महत्वपूर्ण है अपने स्थान परिवर्तन को यथा संभव तनाव मुक्त बनाने के लिए अपने खर्चों का साफधानी पूर्वक बजट बनाना भी महत्वपूर्ण है